दोस्तों, आपका कोई भी set top box हो, इसके साथ एक कॉमन प्रॉब्लम है। जैसे हम टीवी को बंद करते हैं, set top box को बंद करते हैं और बाद में उसे शुरू करते हैं, ओके। तो यहाँ पे मैंने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट किया है, set top box को शुरू होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो यहाँ पे उनका जो होम चैनल होता है या फिर उनका जो एडवर्टाइज का जो चैनल होता है, वो फिर से यहाँ पे क्या होता है, हम जब टीवी को बंद करते हैं, चालू करते हैं, तो यहाँ से वो फिर से शुरू हो जाता है। तो आपको करना यह है कि आपके set top box के मेनू में जाना है। मेनू में आपको यहाँ पे सेटअप का ऑप्शन मिलेगा, ओके, सेटअप पे जाना है। अब ये मेरा वीडियोकॉन का डी है। इसके बाद आपको इंस्टॉलेशन पे जाना है और यहाँ पे एक कोड देना पड़ता है वन टू थ्री फोर इस प्रकार से। और इसके बाद आपको दोस्तों यूजर सेटिंग में जाना है। यहाँ पे एक चैनल लॉकिंग का आपको ऑप्शन मिलेगा, उसके नीचे lock unlock and hide channel पे जाना है। और जो यहाँ पे जितने भी, अ, उन set top box के जितने भी चैनल है उन सबको आपको यहाँ पे क्या करना है, हाइड कर लेना है। तो यहाँ पे लॉक हो रहा है, अ, ये जो ग्रीन बटन होता है, अ, अब हमारे रिमोट में, उसको मैं प्रेस कर रहा हूँ। तो जितने भी, अ, होम चैनल अ, यहाँ पे set top box ने दिए हुए हैं, हालांकि यहाँ पे मेरे पास वीडियोकॉन का है, अगर आपके पास एयरटेल का है तो आप इस प्रकार से एयरटेल के जो चैनल है, ठीक है, कंपनी के जो चैनल है, इनको आपको ब्लॉक कर देना है। साथ ही साथ मुझे जो चैनल नहीं चाहिए उसको भी मैं यहाँ से ब्लॉक कर लूँगा, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो को मैं पॉज कर कर ये सब प्रोसेस जो है मैं फास्ट कर रहा हूँ ताकि आपका कम समय में आपको ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे सकूँ। इसके बाद दोस्तों आपको इसको सेव कर लेना है, ओके। अब सेव करने के बाद यहाँ पे स्टार प्लस का जो चैनल है 101 पे चल रहा है और मैं क्या करूंगा, टीवी को यहाँ से बंद कर दूंगा और टीवी को बंद करने के बाद फिर से चालू करूंगा, set top box को फिर से चालू करूंगा, तो हमारा यहाँ पे स्टार प्लस का जो चैनल है, जो हमने टीवी बंद करते वक्त हमने लिया हुआ था, वही चैनल हमें फिर से स्टार्ट होने के बाद दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने टीवी को बंद कर लिया है, set top box को बंद कर लिया है, वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है, ठीक है। तो आप देखिए हमारा यहाँ पे जहाँ से हमने चैनल को बंद कर दिया था वही चैनल दोस्तों यहाँ पे फिर से हमारे स्क्रीन पे set top box में शुरू हो जाएगा। यानी कि आपने जो बंद करते वक्त जो चैनल आपका यहाँ पे चल रहा था वही चैनल इस सेटिंग के साथ क्या होगा, आपका रिस्टोर हो जाएगा और आपको, अ, ज़्यादा से ज़्यादा रिमोट को आप कम छुए, आप ज़्यादा से ज़्यादा टीवी का आनंद इस प्रकार से इस सेटिंग से आप उठा सकते हो। तो आपको करना यह है, मेनू, मेनू में जाना है, इंस्टॉलेशन में जाना है और इंस्टॉलेशन में चैनल को हाइड कर देना है और ऐसा करने से आपके जो होम चैनल है, एडवर्टाइज के चैनल दोस्तों बंद हो जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।